हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज की इस वीडियो में ना हम आपको कोई स्ट्रेटजी समझाने वाले हैं और ना ही हम कोई अपना लाइव ट्रेडिंग शेयर करने वाले हैं। लेकिन जो आज की वीडियो है ना गाइस, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे को खुद भी नहीं पता है कि मैं आप आज क्या बताने वाला हूँ, लेकिन आप इतना समझ लो कि जो चीज़ें मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ वो आपसे कोई शेयर नहीं करने वाला, क्योंकि ये काफ़ी कड़वी सच्चाई है। तो अगर आप मार्केट में हैं या फिर मार्केट में काम कर रहे हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए, चाहे आप ऑप्शन में काम करिए, स्टॉक में काम करिए, कुछ में भी काम करिए, ये वीडियो सारे लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। ये कहीं ना कहीं अवेयरनेस वाली वीडियो है, क्योंकि गाइस काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे भी हैं जो काफ़ी गलत तरीके से मार्केट में घुस जाते हैं और वो बहुत बड़े-बड़े लॉस ले लेते हैं। इसके वजह से वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में हो जाते हैं। ना वो अपनी फैमिली से बात करते हैं अच्छे से, ना वो कुछ काम करते हैं अच्छे से, मतलब पूरा उनका लाइफ समझ जाइए कि एक तरह से बर्बाद हो जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा अपने आप डिप्रेशन में रहते हैं। बहुत सारी तरीके की चीज़ें होती है। तो आज हम आपके साथ कुछ शेयर करने वाले हैं, कुछ चीज़ें बताएंगे, वो पॉइंट कुछ आपके सामने रखेंगे जिससे आपको मार्केट के बारे में और डीप समझ में आएगा कि मार्केट है क्या। देखिए मार्केट ये नहीं है कि मार्केट में कुछ भी आए, बाय किया, सेल किया, ये मार्केट नहीं है गाइस। मार्केट के पीछे का सच्चाई मैं आपको बताता हूँ आज। आजकल देखिए गाइस मार्केट में क्या है ना कि मार्केट में आपको चारों तरफ हर तरफ TV, news, WhatsApp, Facebook, YouTube, हर जगह लोग प्रॉफिट दिखा रहे हैं। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा लोग प्रॉफिट कर भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि लोग प्रॉफिट नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसमें क्या है ना कि किसी का प्रॉफिट देखकर कोई अपना हज़ारों का प्रॉफिट दिखा रहा है, कोई अपना लाखों का दिखा रहा है, कोई अपना करोड़ों का भी प्रॉफिट दिखा रहा है। तो किसी का प्रॉफिट देखकर गाइस सीधे अकाउंट ओपन करके अपना हार्ड एंड मेहनत से कमाया हुआ पैसा आप मार्केट में मत डाल के उसे मत गंवाइए। मार्केट देखिए, मार्केट है क्या, देखिए मार्केट एक, इस मार्केट को आप एक बिजनेस की तरह देखिए। और ये मैं, मैं बता दे रहा हूँ गाइस, ये आपकी लाइफ का केवल और केवल टेन परसेंट हिस्सा होना चाहिए अर्निंग का, या फिर या फिर आपकी लाइफ का गाइस। क्योंकि देखिए काफ़ी ज़्यादा लोग होते हैं ना जो सुबह से लेकर शाम तक मार्केट के बारे में सोचते रहते हैं, मार्केट को एनालाइज करते रहते हैं, कैंडल को देखते रहते हैं, ये सब देखते रहते हैं। ये सब कुछ ठीक है, आपका इसके प्रति पैसा नहीं इंटरेस्ट है, वो सब ठीक है, मैं मानता हूँ। लेकिन आप एक तरह से समझ लीजिए कि देखिए ये मार्केट आपकी पूरी पूरी अर्निंग का दस परसेंट हिस्सा होना चाहिए। मतलब आपको मार्केट पर केवल और केवल दस परसेंट डिपेंड होना चाहिए, या आप इसे एक तरह से एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम भी समझ सकते हैं। ठीक है, बस आपको इतना ही मानकर चलना है, इससे ज़्यादा मानकर आपको नहीं चलना है। एटलीस्ट गाइस स्टार्टिंग के दिनों में जब आपको प्रॉफिट अच्छा खासा खुद से होने लगे तो आप इसमें ज़्यादा कैपिटल डालकर ट्रेडिंग कर सकते हो, इन्वेस्टिंग कर सकते हो। लेकिन आपकी पूरी जो सोर्स ऑफ इनकम का जो जरिया है वो इसमें दस परसेंट ही आप मान सकते हैं कि दस percent extra source of income आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ मत रहिए, आप इस पर पूरा डिपेंड मत हो जाइए कि आपको ट्रेडिंग के पैसे से ही सब कुछ करना है। ये काफ़ी गलत तरीका है। जिस दिन आप मार्केट पर डिपेंड हो गए ना हंड्रेड परसेंट, उस दिन आपका लंका लग ही जाएगा गाइस।
मार्केट को गाइस आपको एक बिजनेस की तरह लेकर चलना है, ठीक है। अब आप समझिए, मेरी बात समझने का ट्राई करिए। आपको इंजीनियर बनने के लिए आपको चार साल देने पड़ते हैं, आपको डॉक्टर बनने के लिए दस साल का एक्सपीरियंस देना पड़ता है, आपको कुछ भी करने के लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम देना पड़ता है। तो यहाँ पर आप किसी का प्रॉफिट, मेरे प्रॉफिट या किसी और के प्रॉफिट देखकर डायरेक्ट अपना मेहनत से कमाया हुआ पैसा डालकर उसे बर्बाद मत करिए। मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि देखिए गाइस, ये मार्केट है, मार्केट में अगर आप लॉस भी करेंगे ना तो मेरे को मेरे जेब से कुछ नहीं जाने वाला है, मेरा नुकसान कुछ नहीं होने वाला है। लेकिन जब भी मैं किसी किसी के, किसी से मेरी बात हो जाती है, किसी किसी को मैसेज आता है कि सर मैं बहुत ज़्यादा लॉस कर चुका हूँ, मैं डिप्रेशन में हूँ, तो एटलीस्ट जो लोग ऑलरेडी ये गलतियाँ कर चुके हैं उनका जो गया सो गया, लेकिन जो नए ट्रेडर्स आ रहे हैं, जो नए ट्रेडर आ रहे हैं मार्केट में, वो स्टार्टिंग में गलती ना करेगा। मैं आपको तरीका बता रहा हूँ जिससे आपको मार्केट में कभी भी बड़ा लॉस नहीं हो सकता है, इसकी गारंटी वन वन हंड्रेड परसेंट आप लेकर चलिए। मैं अभी आपको वो मेथड बता रहा हूँ। सबसे पहला बात, काफ़ी ज़्यादा लोग बोलते हैं कि मैं फुल टाइम ट्रेडर बनना चाहता हूँ। ठीक है, आप फुल टाइम ट्रेडर बनिए, मैं नहीं मना कर रहा हूँ कि आप नहीं बन सकते हैं, लेकिन आप ये भी चीज़ जान जाइए कि हर एक फील्ड हर एक लोगों को सूट नहीं करता है। क्या आप डॉक्टर बन सकते हैं? डॉक्टर बनने में बहुत ज़्यादा पैसा है, तो क्या सारे लोग डॉक्टर बन जाएंगे? इंजीनियरिंग बनने में बहुत पैसा है, तो क्या सारे लोग इंजीनियर बन जाएंगे? ऐसा नहीं होता है। हाँ, लेकिन आपका इंटरेस्ट है, आपका मार्केट में इंटरेस्ट है, तो आप ट्राई करिए, आप मेहनत करिए, आप चीज़ों को समझिए। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप इसमें इस इसमें अपना करियर बिल्ड कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन अगर मैं बोलूँगा इसकी सारे के सारे लोग ट्रेडर बन जाएंगे तो ये ऐसा पॉसिबल नहीं है। देखिए ये सच्चाई है। मेरे को आपको मोटिवेट कर कर, मेरे को कुछ आपको सेमिनार पे नहीं बुलाना है, ना ही मेरे को कुछ कोर्स बेचना है, कुछ नहीं करना है मेरे को। माफ़ी चाहूँगा इस ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, बट जो भी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ वो एकदम अंदर से आ रही है। कोई भी चीज़ें मैं कोई स्क्रिप्ट वगैरह कुछ भी नहीं लिखता हूँ, तो मैं जो मन में आ रहा है, जो सच्चाई है मार्केट में वो बोल रहा हूँ। अगर अच्छा लगे तो कमेंट करके बताना, अगर बुरा लगे, अगर कुछ ख़राब बातें निकल गई तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि I don't know कि मैं आपसे क्या बातें कर रहा हूँ। लेकिन बस मुझे जो भी मैं चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट सही है। तो देखिए मार्केट में आप कैसे आ, काम कर सकते हैं जिससे आपको कभी भी बड़ा लॉस ना हो। तो अगर आप अपना एक कोई जॉब वगैरह कर रहे हैं या कोई आपका बिजनेस है तो उससे भी करते रहिए, ठीक है, उसको आपको छोड़ना नहीं है। काफ़ी ज़्यादा लोग क्या बोलते हैं कि सर मैं अपनी जॉब को छोड़ के, बिजनेस को छोड़ के इस पर लग जाऊँ। ये गाइस बिल्कुल गलत है। आप जॉब से अर्निंग करिए, बिजनेस अर्निंग करिए, जितना भी अर्निंग कर रहे हैं उसका टेन परसेंट आप मार्केट में डालकर काम कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में गाइस, स्टार्टिंग दोनों में समझ चाहिए कि चाहे आप स्टॉक में काम करिए, मेरी बात समझिए, आप स्टॉक में काम करिए या किसी में भी काम करिए, तो आपको जो ट्राई करना है ना, मैं पेपर ट्रेड के खिलाफ हूँ गाइस। अब आप बोलोगे वो क्यों? क्योंकि देखिए पेपर ट्रेड में।
स्टॉक में काम करिए, ऑप्शन में काम करिए, किसी में भी काम करिए। देखिए पे, पेपर ट्रेड के खिलाफ का मेरा मतलब क्या है, देखिए पेपर ट्रेड आपको कब करना है, जब आपको मार्केट में कुछ भी नहीं आता है, मार्केट का आपको ए बी सी डी भी नहीं आता है, तो आप पेपर ट्रेड करके सीख सकते हैं कि कैसे बाई लगता है, कैसे सेल आउट लगता है, क्या होता है। लेकिन जब आपको इतना पता होगा तो आप स्टॉक में काम करिए, एक लॉट में काम करिए, एक क्वांटिटी में, स्टॉक में सॉरी एक क्वांटिटी में काम करिए। मतलब अगर आपको एस बी आई का शेयर या रिलायंस का कुछ भी खरीदना है तो आप एक क्वांटिटी बाई करिए या एक क्वांटिटी आप सेल करिए, उसमें आपको काम करके सीखना है, ठीक है। देखिए गाइज, आपको ये देखना है कि आपने, आप जो भी मेथड को फॉलो कर रहे हैं, प्राइस एक्शन, इंडिकेटर कुछ भी फॉलो कर रहे हैं, वो एटलीस्ट वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। वर्क करेगा तो आपको एक लॉट पर भी प्रॉफिट होगा। जब गाइस आप एक क्वांटिटी पे प्रॉफिट कर लेंगे तो आप मान लीजिए कि आप सौ क्वांटिटी पे प्रॉफिट कर सकते हैं। अगर आप एक क्वांटिटी पे प्रॉफिट नहीं कर पा रहे तो सौ क्वांटिटी पे प्रॉफिट आप कैसे कर पाएंगे? आपको एटलीस्ट ट्राई करना है गाइस, एटलीस्ट कम से कम एक महीने से लेकर के तीन महीने तक आपको प्रैक्टिस करना है। देखिए बिना प्रैक्टिस के मार्केट में कुछ भी नहीं होने वाला है। आपको सेल्फ लर्निंग गाइस करनी ही पड़ेगी। आप किसी का भी कोर्स लो, किसी का भी बाइक, किसी का भी सेमिनार बाई कर लो, कुछ भी कर लो, जब तक आपको खुद सर खुद से प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक आप मार्केट में प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकते हो। तो एक क्वांटिटी में अगर आप बाई सेल करोगे तो आपको कितना लॉस हो जाएगा, कुछ लॉस नहीं होगा। इतना मान लेना, अगर लॉस भी हो जाएगा तो सीखने के लिए आपने दे दिया। जो लोग, जो आप लाखों हज़ारों के सेमिनार वगैरह में जाते हो ना, उससे तो काफ़ी सस्ता पड़ेगा और आपका कभी कैपिटल बर्बाद नहीं होगा। एक हज़ार का भी अगर आप स्टॉक बाई कर रहे हो तो एक हज़ार का स्टॉक वो जीरो नहीं होने वाला है। आप इतना चीज़ जान लो, वो जीरो नहीं होने वाला इतना जल्दी, समझ रहे हो। तो आपको इससे क्या मिलेगा, इससे अर्निंग, इससे लर्निंग मिलेगी काफ़ी ज़्यादा। और क्या होगा, दूसरी चीज़ आपको बड़ा लॉस नहीं होगा। अब एक हज़ार रुपये आपने डाला, अगर आप देखो स्टॉक की बात कर रहा हूँ मैं, स्टॉक या फ्यूचर बाई वगैरह की, तो मान लो कि आपको जो स्टार्ट करना है ना कैपिटल, वो दस हज़ार रुपये से करना है, वो दस हज़ार रुपये से करना है। अगर आप सीखने के पर्पज़ से कर रहे हो, दस हज़ार रुपये मार्केट में डाल दो, ठीक है, दस हज़ार रुपये डाल दो। अब स्टॉक है, चाहे ऑप्शन में काम कर रहे हो, तो आप एक, एक स्टॉक बाई सेल करके प्रैक्टिस करते रहो, जिस भी स्ट्रेटजी पे काम करो, जिस भी मेथड से आप बाई सेल कर रहे हो, और एक से दो महीने के बाद आप देखो कि आपका पी एन एल ग्रीन में है या लॉस में है, ठीक है। ब्रोकरेज आप हटा देना, ब्रोकरेज का मत लेना, क्योंकि ब्रोकरेज आपका खर्चा हो जाएगा। आप जो ट्रेडिंग स्किल पर काम करो उससे आपको प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ वो देखना, ब्रोकरेज वगैरह को छोड़ देना। अगर आपको समझ में आ रहा है कि हाँ आप एक हज़ार से दस हज़ार से आपने कैपिटल को ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, पंद्रह हज़ार, तीन दो एक से दो महीने में कर लिया, तो आप अपना एक लाख डालो, तब आप एक लाख को भी मैनेज कर सकते हो। जब कहीं आप दस हज़ार के दस हज़ार के कैपिटल को आप पंद्रह हज़ार नहीं कर सकते हो, तो क्या गारंटी है कि आप एक लाख के कैपिटल को डेढ़ लाख कर लोगे। तो इससे यही लोग गलती करते हैं स्टार्टिंग में, जो बड़ा कैपिटल डाल लेते हैं मार्केट में, फिर उसको कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और ना ही उनको ट्रेडिंग अच्छे से आती है, ना ही उनको चीज़ों को समझ अच्छे से आता है, तो जिससे वजह से उनको लॉस होना तय है। और अगर वहीं आप ऑप्शन में काम कर रहे हो, जैसे ऑप्शन बाइंग कर रहे हो, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली एक लॉट में बाई कम करके सीखना है, चीज़ों को समझना है। आपको गाइस देना पड़ेगा मार्केट में, ये समझ लो स्टार्टिंग में जितने भी बंदे आए हैं उसमें देना पड़ता ही पड़ता है, क्योंकि आप काफ़ी ज़्यादा गलती करोगे। और हमेशा एक चीज़ हमको लर्निंग पर फोकस करो। स्टार्टिंग में लोग करते क्या है कि लोग पहले मार्केट में बड़ा कैपिटल लाएंगे, फिर ट्रेड करेंगे, फिर गलती करेंगे, फिर लॉस कर लेंगे, जब पूरा कैपिटल खत्म हो जाता है तब वो सीखने पर आते हैं। तो ऐसी गलती आप मत करिए। आपको जहाँ से भी मिले, मेरे थ्रू मिले, कहीं और से मिले, किसी किताब से मिले, तो हर जगह से आपको सीखना है, समझना है चीज़ों को। समझने के बाद आपको अपना पैसा डालना है, ठीक है। क्योंकि देखिए गाइस, आप अपना सब कुछ गंवाने के बाद सीख रहे हो तो उससे बढ़िया है, उससे बेहतर है कहीं ज़्यादा कि आप गंवाने से पहले सीखो। और अगर वहीं आप ऑप्शन सेलिंग सीख रहे हो, ठीक है, देखो सबसे पहले तो आदमी किस में काम करता है, Equity या स्टॉक में काम करता है। एटलीस्ट स्टॉक में इतना नॉलेज तो हो जाता है कि बाई सेल कैसे करते हैं, स्टॉप लॉस, टारगेट, ये सब क्या क्या होता है। तो फिर हम लोग बात करते हैं ऑप्शन के। तो अगर आप ऑप्शन सेलिंग सीख रहे हो या एक ऑप्शन सेलिंग ट्राई करो नया नया, तो आपको इसमें भी वन लॉट में ही काम करना है, वन लॉट में ही काम करना है स्टार्टिंग दिनों में। और क्या करना है, आपको काफ़ी क्लोज हेज करना है। मतलब जैसे कि मान लीजिए कि आपने सत्रह हज़ार का कॉल निफ्टी का सेल कर दिया, तो आप क्या कर सकते हैं, सत्रह पचास का कॉल बाई कर लीजिए हेजिंग पर्पस के लिए। मैंने हेजिंग पर डिटेल में वीडियो बना रखा है, जैसा कि आपको चैनल पर जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाना है आप, और इसमें ऑप्शन हेजिंग मैंने बना रखा है प्लेलिस्ट, ठीक है। ये गाइस पेड कंटेंट है, ठीक है। option hedging जो है पेड कंटेंट, लोग इससे आपसे हज़ारों रुपए लेकर इसको ये सारी चीज़ें बताएंगे, लेकिन मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर किया। क्यों? क्योंकि गाइस आपके लॉस से मेरे को बेनिफिट नहीं है, बल्कि मेरे को बुरा ही लगेगा कि आपको लॉस हो रहा है। तो ये option hedging कंटेंट है, इसे फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो इसकी वैल्यू समझो गाइस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो option hedging करिए आप, अगर ऑप्शन सेलिंग कर रहे हैं स्टार्टिंग में, तो आपको क्वांटिटी का हमेशा ध्यान रखें। क्वांटिटी अगर आप ध्यान नहीं रखोगे तो आपको हमेशा लॉस ही होगा, ये समझ जाओ। क्योंकि शुरू में आदमी ज़्यादा गलती करता है, जैसे जैसे वो मार्केट में टाइम बिता लेगा, जैसे तीन चार छः महीने का एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो उनको अपनी गलतियां समझ में आने लगती है। तो देखिए मार्केट में आपको बने रहना पड़ेगा, तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे। बने रहने के लिए अगर आपका मान लो कि आपकी पूरा पैसा ही आपके खाते में, पूरा ट्रेडिंग डीमैट अकाउंट में एक लाख रुपए, आप एक लाख रुपए पूरा गंवा दोगे तो आप बने कैसे रह पाओगे? आप शुरू में ही एक, एक लाख गंवा दोगे एक से डेढ़ महीने में। लेकिन वहीं अगर आपकी कैपेसिटी है एक लाख रुपए और आप डाल के रखे हो दस हज़ार रुपये या बहुत कम पैसा डाल के एक लॉट में काम कर, देखो एक लॉट में कुछ नहीं बनता, कुछ नहीं बिगड़ता है।
मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे, आप चीज़ों को समझने का ट्राई करिए। देखिए प्रॉफिट होना होगा तो एक स्टॉक पर भी प्रॉफिट होगा आपको, एक कॉल पर भी प्रॉफिट प्रॉफिट होगा, एक पुट पर भी प्रॉफिट होगा। अगर लॉस होना होगा आपको तो एक क्वांटिटी पर भी लॉस होगा। मेरा कहने का मतलब समझिए, तो आप स्टार्टिंग के दिनों में अर्निंग पर फोकस बिल्कुल मत करिएगा। अर्निंग नहीं, लर्निंग पहले चाहिए। आप लर्निंग करोगे उसके बाद आपकी अर्निंग होगी। वैसे अगर मैं मान लूँ कि आप पुट कर रहे हो, पुट सेल कर रहे हो, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि आप अट्ठारह हज़ार का पुट सेल कर रहे हो निफ्टी का, तो आप क्या कर सकते हैं, आप सत्रह नौ सौ पचास या सत्रह नौ सौ का बाई कर लेना पुट हेजिंग पर्पस के लिए। ये क्या है ना गाइस, ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि अगर मार्केट आपके अगेंस्ट में जाता है तो ये आपको बड़े लॉस होने ही नहीं देगा, ये आपको बड़ा लॉस होने ही नहीं देगा। और जानकारी डीप में लेना है तो ऑप्शन हेजिंग प्लेलिस्ट में जाना, वहाँ पर मैंने काफ़ी प्रैक्टिकली समझा रखा है। और अब बात आती है गाइस, कुछ लोग टिप्स वाले होते हैं कि वो टिप्स पर ज़्यादा फोकस करते हैं, ठीक है। देखिए गाइस, हो सकता है कि आप किसी ऐसे बंदे को जानते होंगे जिनकी टिप्स काफ़ी सही होगी, तो फिर भी मैं आपको एक सजेशन दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ। देखिए गाइस, आपका पैसा है, आपका पैसा है, आप मार्केट में कुछ भी करोगे आपको कोई रोकने वाला नहीं है, लेकिन आप समझ जाओ कि सबसे ज़्यादा आपका पैसा है तो आपको चिंता होना चाहिए उसका कि कैसे उसको सेफ रखना है, ठीक है। आपका पैसा है, आप गवा दो, उससे किसी को कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि आपका पैसा जाएगा, लेकिन आपको अपना पैसा बचाना चाहिए। तो देखो टिप्स का क्या कहानी है, टिप्स कुछ लोग बहुत गलत तरीके से देते हैं। आप एक ही टिप्स को, एक ही स्टॉक को आपसे बाई करा देंगे, हमसे सेल करा देंगे, जिसका प्रॉफिट होगा उससे पैसा ले लेंगे, जिसका लॉस होगा उसका फ़ोन नहीं उठाएंगे। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी सारी होते रहती है। तो जो जिस पर आपको भरोसा है बहुत ज़्यादा टिप्स पर, देखिए पर्सनली मेरी बात करेंगे तो मैं कोई टिप्स नहीं, नहीं देता हूँ और ना ही मैं दूंगा। आप लोगों ने काफ़ी बार रिक्वेस्ट किया कि प्रीमियम ग्रुप स्टार्ट करिए, मैं प्रीमियम ग्रुप स्टार्ट करूँगा गाइज, लेकिन वो लर्निंग पर्पज़ के लिए होगा। मैं उसमें कोई टिप्स नहीं दूंगा, मैं उसमें सिखाऊंगा कि कैसे मैं ट्रेड लेता हूँ, कैसे व्यू बनता है, ठीक है। तो वो काफ़ी मैं आगे ट्राई करूँगा कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी प्रोवाइड कर दूँ सब कुछ। और ऐसे भी मैंने जितने भी सारी प्लेलिस्ट बनाई है वो कहीं ना कहीं पेड कंटेंट है गाइस। आपको समझ में नहीं आ रहा है, आ, जब आप किसी का कोर्स बाई करोगे या किसी का सेमिनार ज्वाइन करोगे तब आपको समझ में आएगा कि हाँ ये तो मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट बता रखा है। तो ठीक है, टिप्स में अगर आपको किसी पर बहुत ज़्यादा भरोसा है तो आप उसके टिप्स लीजिए, मैं नहीं बोल रहा हूँ आपको बहुत ज़्यादा भरोसा है। पहली बात तो मैं बोलूँगा कि आप टिप्स के चक्कर में ना पड़िए, मेरा पहला सजेशन ये है। लेकिन दूसरा क्या, अगर आप टिप्स ले रहे हो किसी पर बहुत ज़्यादा भरोसा तो उनके टिप्स को regular regular at least one month लो, आप लो वन मंथ लो और वन मंथ में काम करो।
बहुत ही कम क्वांटिटी से, हैवी क्वांटिटी से कभी नहीं, बहुत ही कम क्वांटिटी से, एक क्वांटिटी से, दो क्वांटिटी से, पाँच क्वांटिटी से, जैसा आपको सही लगे अपने रिस्क के हिसाब से। और एक महीने में देखो, अब एक महीने में मान लो कि उस टिप्स वाले ने आपको 20 दिए टिप्स, ठीक है, तो आप देखो 20 में कितने प्रॉफिट गए, 10 प्रॉफिट गए, 10 लॉस गए। ओवरऑल प्रॉफिट में हो या ओवरऑल लॉस लॉस में हो, तो आपको उसका रेशियो समझ में आ जाएगा कि उसका सक्सेस रेशियो कैसा है, उसका प्रॉफिट करने का रेशियो कैसा है। तो अगर आपको ठीक लगे तब करो। अब स्टार्टिंग में ही अगर आप बड़े-बड़े कैपिटल, बड़े-बड़े क्वांटिटी में काम करोगे तो हो सकता है कि वो टिप्स की वजह से आपका पैसा और डूब जाए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों को टिप्स की वजह से भी नुकसान होता है। तो आपका क्या पैसा है गाइस, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब एक महीने तक अगर आपको अच्छा से समझ में आ रहा है कि भाई हाँ इसकी, इसने 20 कॉल दिए, 15 कॉल प्रॉफिट में गए, 5 का लॉस हुआ और काफ़ी छोटा लॉस हुआ, ओवरऑल मैं प्रॉफिट हूँ, तो फिर क्वांटिटी बढ़ा लेना है आप। मार्केट में देखो, मार्केट कहीं भाग नहीं जाएगा, मार्केट आपको रोज़ मौका देता है, डेली मौका देगा। तो ये सब चीज़ों को ध्यान रखना। तो आई होप आप समझे होंगे मेरी बातों को। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अगर अच्छा नहीं लगा हो तो गाइस फिर भी कमेंट करके बता देना।